नमस्कार विद्यार्थि मेत्रों, मध्यकालीन स्त्रीकवियों नी आशिरंखला माझे आपणे बीजा चारेक स्त्रीकवियों विश्य बात करीशूं। अमुक एमानस्त्रीकवियों नोंद निया ब्रादार करीँ होई। अमुक नों मात्र नामोर लेख होई। पण अवरोल मधिकालीन गुजराती साहित्यमास्त्रीकवियों नोजे नानुमटो फालों छे एना सरज्यनमा तो एनी आपणे नोंद लाइए छे। आगर आपने चारेक कवियत्रियों विशिवात करी आजे सौथी पहला राधाबाई। राधाबाई वडुद्रान वत्नी हता। गुनातिये दक्षिनी ब्राम्मन एवा राधाबाई गुरु अउधूत नाथना शिश्य हता। राधाक्रश्ननी भक्तिमा लीन रहता राधाबाई। ग्रश्न भक्तिना पद रचिने पोताना मधूर कंठे वाजूत्र साथे वडुद्रामा फरी ने गाता फडता हता। भाग्वतना अधारे तेमने प्रश्न जिवनना किटलाक प्रसंगो कोताना पदोमा वर्णव्या छे। एसी बाई, मीरा, संत ग्यानेस्वर, तुकाराम, आधी भक्तो नाटूंका जरीत्रों, तेमने द्वारिका जेवा तेर्थक्षेत्रोंनों महिमा दर्शावता कावियों पण तेमने लख्यां छे। तेमनी भाषा गुजराती हिंदी अने मराठेना मिश्रनवाडी होई, बहु प्रभावक निवडती न थी। आमछता वाजिंत्र साथे मधुर कंठ थी पदोना गान थकी। ए समय तेवलोक समुदाईमा खसु आकर्षन जमावी शेक्या हता। इस्विशान अधार सो 555 आसपास तेमनु आउसान खर्यली मालगामा आवे छे। ए पच्छिना बेक कभियत्त्री होँ छे, जेमनु मात्र नामोले खने थोडिक बात। एमाना पहला वनारसी बाए। अधारमी सदीमा थाई गयला वनारसी बाए। निरात भगतना शिश्या हता। तेमने थुडाक भक्ती पदोनी रचना करी छे। साधी सिती भाष्यामा वैती एमनी रचनाओ पण सामाने कोटी नी बनवा पामी छे। मात्र नामोलेक वनारसी बाए। ए पच्छिना एक बक्त कभियत्त्री जनी बाए। जनीबाई अधारमी सदीना अंतभागमा अथवा ओगणिसमी सदीना आरंप मा थाई गयला मानमामा आवे छे। शक्ति बक्तिना उपासक एवा मिठु भगतना शिष्या जनीबाई एमने स्रीनाजी प्रगट्या अने नव नाई का वर्णन नामनी बे रचनाओ आपी छे। भाषा सिधी साधी अने अलंकार अवे होनी होई ए रचनाओ पण सामाने कोटी नी बनवा पामी छे। आम वणारसी बाई अने जनीबाई बनने स्त्रीक वियोनी कवी प्रति भाई कंदरे सामान्य प्रकार में छे। एम कई श्रकार। एप पछिना परी एक अग्रणी स्त्रीक वियोनी जे प्रणामी संप्रदाई माथिया आउता हता। एनु गुजराती साहित्यमा नोंधनिय प्रदाँ छे। एनु नाम छे इंद्रावति। अधार्मी सदिना उत्रार्दमा विद्यमान मनाता हैवा एक श्त्रीक कवी इंद्रावति। प्रणामी पंथना आनु आई हता। मदेकारणी तमाम श्त्रीक कवी ओमा पोतानी कवी प्रति भाथी तेओ आगवु स्थान प्राप्त करनार कवी अत्री हता। इंद्रावतिये विरह बार मासी अने रुतुवर्णन उप्रांत, खट रुतुवर्णन अने खट रुतुवर्णन कळश नामनी रचनाओ आपी छे। क्रश्न प्रतियनों विरह भाव दर्शावती एमनी जी रचनाओ छे। एमा भावनी उतकर्ता जोवां मलेशे। जमके सक्खियों हवे दुखडांते के उपर दीजे, आपनों नंदकुवर होई तेतोरीजे, आपनी वाते ज्यादानों राय नही नही बिंजे, सक्खियों हवे उधोने संदेशो शो दीजे। क्रिश्णा, आपनों होई तो आपनी व्याथाने समझी शके, हवे आपनों रयो नथी, ए पारको थरो छे। अने एनी जे वेदना छे, ए भावनी उतकर्ता अहियां आपने जोवां मलेशे। पावनी उतकर्ता अने अभिव्यक्तिनी सवळता थी इंद्रावतिनी विरह बार मासी ए अविस्मरणिय बनवा पामी छे। प्रक्रोतिना अने विरहिस्त्रीना आले खायला शब्द चित्रोपन एमना आस्वादक्षम बन्या छे। एनु द्रश्टांत जुए तो शरद रुत्तुमा पियू जी तमे शरद रुत्तुए सिधाव्यां, हारे मारा अंगणामा व्रेह वन वाव्यां। तो अंगमा विरहनावन उभाथाई। पियू जी तमे शरद रुत्तुए सिधाव्यां, हारे मारा अंगणामा व्रेह वन वाव्यां। तो पोश्मैनाने टाडमा टाडु अगननो वावलियो वाई। तेमज महमैनामा स्वामी विना सुंदरियो निशुदशा थाई। तो के स्वामी विना सुंदरियो दाहना दाध्धा रुखडियानी जेम करमाई जाई छे। ए प्रकारना वरणनमा एमनो प्रणामी पंथनो बक्तिरंग घिरा श्रुंगार्थी रसाएलो जोवां मले छे। आम अन्य श्त्रीकवियो ना करता चड़्याता कवित्वती इंद्रवती श्त्रीकवियो मा मान भर्युस्थान प्राप्त करे छे। आजे आवा त्रणचार श्त्रीकवियो विशे अपने टुकी माहिती लिदी, नेच्ट टैपी सोण मा अपने गंगास अती, अने मिजा संत्रीकवियो विशे थोड़ी वाद करीशू, त्यारेगा जानों आउचू